हाँ जी friends, welcome back to my new video. तो जी आज मेरी वीडियो है कार्डबोर्ड से रिलेटेड। तो देखिए इस तरह दो पीस हमने कार्डबोर्ड के लिए हैं सर्कल। तो आपको अगर सर्कल काटने में थोड़ी सी दिक्कत है तो आप फ्रेंड्स कोई भी प्लेट्स ले लीजिए, वो कार्डबोर्ड पे रखकर निशान लगाकर सर्कल काटना बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो जी थोड़ा सा मजबूती का काम करने के लिए मैंने दो सर्कल एक जैसे काटे हैं और उनको देखिए ग्लू गन से हम इस तरह अटैच कर देंगे। अब फ्रेंड्स क्या करना है, एक्रेलिक पेंट मैंने लिया है तो मैं इसका बेस है जो ग्राउंड है वो हम ब्लैक रखेंगे। तो ब्लैक है उस पर जो भी कलर करेंगे वो थोड़ा उभर कर आएगा। तो आगे आगे बताऊंगी कि मैं ये इस चीज़ से क्या बनाने वाली हूँ। और फ्रेंड दूसरा ये कि देखिए छोटी सी एक हैंड वॉच थी तो ये क्या था, टूट चुकी थी, तो मैं ये बट वर्क कर रही है। तो फ्रेंड्स मैंने इसको संभाल कर रखा हुआ था, तो आज हम इस काम में इसका यूज़ कर लेंगे। तो इसको मैंने ग्लू गन से सेंटर में चिपका दिया है। उसके बाद देखिए मेरे पास थोड़े से सिल्वर कलर के स्टोन पड़े थे, तो वो भी मैंने ग्लू गन की हेल्प से वो भी स्टिक कर दिए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए जो भी हमारे एक्रेलिक पेंट हैं, जो उनसे भी कलर में आपको अच्छे लगते हैं, आपकी चॉइस है, वैसे वैसे आप यूज़ कीजिए। तो जैसे जैसे मेरे दिमाग में आ रहा था, मैंने कुछ सोचा नहीं था कि मैंने क्या ड्रॉ करना है, ना कुछ मैंने इस पर ड्रॉ कर कर पेंसिल वगैरह से रखा हुआ था। तो बस फ्रेंड्स इस तरह साइडों में से एक लेस पड़ी थी फ्रिल वाली, तो वो मैंने लगा दी है, उससे और ज़्यादा सुंदर लगने लग गया। और देखिए इस तरह फिर वाइट कलर से डॉट डॉट मैंने इस तरह लगा दी है। कोई भी पेंट ब्रश, फ्लैट ब्रश ले लीजिए, उसकी बैक साइड से बस इस तरह डिप करेंगे और लगाते रहेंगे। और फ्रेंड्स इस तरह जो भी मेरे दिमाग में डिज़ाइन आया तो मैं वैसे ही बस बनाती रही। तो देखिए ब्लैक पे कितना अच्छा कोई भी कलर करेंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा और कलर सारे उठकर आते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह देखिए हम कोई भी टूटी फूटी चीज़ है उसको इस तरह काम में ले सकते हैं। तो ये देखिए और ये जहाँ भी हम इसको हैंग करेंगे या तो दीवार वगैरह पे या कहीं भी रखेंगे तो ये चीज़ <clears throat> हमारी देखने में बहुत सुंदर लगेगी। अब मैंने जी बस येलो कलर की डॉट डॉट सी लगाई है। तो देखिए ये फाइनली हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो आप इसको दीवार पर हैंग कर सकते हैं। बट मेरे पास ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मेरे पास एक फ़ोटो टेबल पे एक फ़ोटो स्टैंड था तो बहुत अच्छी थी, तो वो भी वर्क नहीं कर रही थी, ख़राब हो चुका था, तो ये मैं बस उस पर ही लगाऊँगी। दूसरा मेरा ये इस तरह देखिए फ्रेंड्स, अक्सर मिठाई वगैरह के कार्डबोर्ड हमारे बहुत ही अच्छे होते हैं तो काफ़ी मोटे होते हैं। तो उसका देखिए एक साइड ली है मैंने और अंदर आ, मैंने आ, सोचा है एक ना ड्राई फ्रूट का बॉक्स आया हुआ था तो वो भी टूट टाट चुका था तो उसकी एक छोटी सी देखिए एक कुछ वो सामने रखी हुई है गोल्डन कलर की कोई आ, मतलब इतनी अच्छी प्लेट सी थी तो वो मैंने संभाल कर रख ली तो वो भी हम इसमें यूज़ करेंगे। तो इसको मैंने सेंटर में लगा दिया। अब फ्रेंड साइडों में लगाएँगे हम आइसक्रीम स्टिक तो उससे पहले थोड़ा सा एक बार मैंने जो गोल्डन कलर है वो मैं थोड़ा सा कर देती हूँ। तो ये हमारा होने के बाद फ्रेंड्स एक अक्सर हमारी झाड़ू घर में घिस जाती है तो हम उसको फेंक देते हैं, बट वो भी बहुत काम की चीज़ है, उसमें काफ़ी सारी बैम्बो स्टिक्स निकलती हैं। तो देखिए उनका भी यूज़ मैंने इस तरह किया है। तो ऊपर मैंने पतली पतली साइज़ में काट ली हैं। तो फ्रेंड्स आप कभी भी झाड़ू छोटी हो जाती है तो उसको देखना बहुत सारी उसमें स्टिक्स आठ या दस की रेंज में उसमें से हमें मिल सकती हैं। तो वो आगे हमारे क्राफ्ट के काम में बहुत ज़्यादा काम आती है। तो जी इधर सारा ही बस मैंने वेस्ट मटेरियल लिया है। आइसक्रीम के दो ढक्कन हैं, तो ये देखिए दो और दो चार। तो पहले तो मैंने दो का ही सोचा था कि मैं दो ही लगाऊंगी आगे की तरफ और फिर सोचूं इसको चार का ही, फिर मैंने चार का ही माइंड बना लिया। अब फ्रेंड्स क्या करना है, बस फेविकोल से इस तरह हम आ, सारी आ, जो हमारी आइसक्रीम स्टिक है वो लगाते रहेंगे और देखिए इस तरह सारे पे लगा देंगे। अब इधर थोड़ी सी जगह कम पड़ रही है तो इधर थोड़ा सा कटिंग कर देंगे सीज़र वगैरह से। तो देखिए इस तरह साइडें भी पूरी भरी भरी सी लगेगी और बीच में ये हमारा बहुत ही ज़्यादा जो भी डिज़ाइन है बहुत ही सुंदर लग रहा है फ्लावर वाला। तो इस तरह जब भी चीज़ें घर में टूटती फूटती है तो एक बार आप ज़रूर उनको संभाल कर रखिएगा। हो सकता है हमारी कभी ना कभी या तो बच्चों के प्रोजेक्ट में स्कूल के या हमारे कोई भी क्राफ्ट में काम आ सकती है। अब फ्रेंड्स मैंने बस जो ये आइसक्रीम के ढक्कन्स हैं उनके ऊपर भी इस तरह डिज़ाइन करना शुरू किया है। ब्लैक कर दिए हैं, एक बार उन पे ब्लैक कर दिया है, उसके बाद सेंटर में मिरर लगा दिया सर्कल, और उसके बाद मैं ना ये व्हील की शेप देने की कोशिश कर रही हूँ व्हील की तरह। तो मैंने बस फ्रेंड्स ये दोनों सूखेंगे, उसके बाद अब ट्रे में आ, हमारी स्टिक्स है वो अच्छे से स्टिक हो चुकी हैं। उसके बाद ब्राउन एंड वाइट दोनों कलर लिए हैं, दोनों की कॉम्बिनेशन कर कर मैं इसके ऊपर करूँगी ताकि ऐसा लगे वुडन की तरह बिल्कुल ही कि ये ट्रे जो भी हम बना रहे हैं ये मतलब इसको वुडन की तरह शेप देने की कोशिश कर रही हूँ। तो जब भी फ्रेंड्स हमने कोई मतलब वुडन टाइप कुछ चीज़ बनानी है तो उसमें बस जी मेन तीन कलर ही होते हैं, ब्राउन, ब्लैक और वाइट। तो हमने बस वाइट का थोड़ा थोड़ा टच देना है, जिससे ऐसे मतलब चीज़ इस तरह लगे कि वुडन की तरह। तो और ब्लैक का भी हम थोड़ा सा टच ही देंगे, ज़्यादा ब्राउन ही करेंगे। तो बस जी ब्राउन मैंने एक बार कर कर सारा, फिर मैं थोड़ा थोड़ा वाइट का टच दे रही हूँ। अगर हमने और डार्केस्ट करना है थोड़ा सा तो हम ब्लैक का टच दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए फाइनली हो चुका है और बिल्कुल पहचान में नहीं आ रही भी ये चीज़ थोड़ा सा बाहर से देखिए ज़रूर लग रही है कि ये कार्डबोर्ड है, तो इसको भी हम कलर कर देंगे। और इधर जो भी चीज़ें छोटी मोटी मैंने इसमें यूज़ करनी है, जो बनाने जा रही हूँ, तो उन चीज़ों को भी मैं बस जी ऐसे पेंट कर दूँगी। यही कलर जो, क्योंकि हमने इसका बेस रखना है वुडन की तरह, तो फ्रेंड्स बस सारा मैं ये ब्राउन कलर ही करूँगी। देखने में लगे कि हमारी ये वुडन की ट्रे है। और देखिए जी बस ये सारा सूखने के बाद फिर हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो ये सारा बस सूख जाएगा दो चार मिनट के बाद। ये देखिए दो व्हील मैंने लगा दिए हैं साइडों में और बस हम दो और लगाएंगे। और ये बस आगे जो लगानी है बस मैं उनको देख रही हूँ कि किस तरह भी इनको लगाया जाए। तो ये देखा है कि नीचे के साइड जो हमने ये फेविकोल से दो स्टिक हैं, आइसक्रीम स्टिक ऐसे क्रॉस मार्कर ऐसे रखी थी, तो वो मैं आगे की साइड लगाऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स अब दो और लूँगी और देखिए इस तरह चार व्हील हमारे साइडों में लग जाएंगे। तो ये एक हमारा बहुत ही ज़्यादा आप इसे कह लीजिए गड्ढा या कोई अच्छी सी ठेला टाइप कुछ बन जाएगी, जो कि हमारे डाइनिंग टेबल पे हम रख सकते हैं, कोई भी टेबल पे हम इसको सजा सकते हैं, showpiece के तौर पे इसको यूज़ कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स फाइनली सारा सूख चुका है। अब मैं वार्निश का कोट दूंगी, उससे थोड़ा सा है कि बहुत ही ज़्यादा हमारा ये आ, मतलब इस चीज़ को ख़राब होने का कोई वो नहीं रहेगा। तो बस जी फाइनली ये दो चार मिनट के बाद वार्निश अच्छे से करने के बाद बस ये हमारा सूख कर रेडी हो जाएगा। और फ्रेंड्स देखिए इस तरह अक्सर हम आइसक्रीम भी खा खू कर ये कप वाली जो आती हैं वो भी हम फेंक देते हैं, बट देखिए आज इस आ, काम में सारा ही हमारा वेस्ट मटेरियल है वो ही आ, काम आया है। कबाड़ कह लीजिए, कोई भी घर में अपने बास्केट है या बॉक्स है उसमें अपना ये सारा सामान उठाकर रख लीजिए, कभी ना कभी हमारा ये काम में आ जाता है। तो फ्रेंड्स फाइनली ये देखिए कितना अच्छा है, टेबल पे मैंने रख कर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए अंदर से वार्निश लगाने के बाद, कोड करने के बाद कितना अच्छा लग रहा है। और ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेम पे मैंने ये भी चिपका दिया है जो हमने सर्कल में बनाया था। तो देखिए दोनों ही बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं और दोनों showpiece के तौर पे देखिए ज़ीरो बजट में बस कबाड़ से ही जुगाड़ किया है, घर की चीज़ों से ही बनकर रेडी हुए हैं। तो देखिए ये सेंटर में से हमारी ट्रे भी कितनी अच्छी लग रही है। और तो फ्रेंड्स I hope आपको आज की वीडियो, आज की क्राफ्ट वीडियो हमारी अच्छी लगी है। थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और एक प्यारा सा अच्छा सा कमेंट करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।